Hello everyone, welcome back to our channel. आज के इस video में मैं आप लोग के साथ में ये share करने वाली हूँ कि आप बच्चों को equivalent fractions का जो टॉपिक है, जो क्वेश्चंस होते हैं इसके, वो आप कैसे समझा सकते हैं। Fractional Numbers एक चैप्टर होता है बच्चों को। फ्रैक्शंस तो वैसे देखिए फर्स्ट सेकंड क्लास से ही स्टार्ट हो जाता है। बिल्कुल बेसिक से अगर आप सिखाना चाहते हैं तो उसकी वीडियो भी मेरे चैनल पर है, आप एक बार उस वीडियो को ज़रूर देखिएगा। अब इसमें जो आगे अगर हम बढ़ते हैं तो आता है equivalent fractions. तो equivalent fractions आप कैसे बच्चों को समझा सकते हैं। Fractional Numbers क्या होते हैं, देखिए जो नंबर हम इस तरीके से लिखते हैं ना फाइव बाय सेवन के फॉर्म में, ये क्या कहलाता है, फ्रैक्शन कहलाता है, है ना। ये फ्रैक्शन है, मतलब ये क्या है, एक Fractional Number है। तो इसमें जो ऊपर वाला नंबर होगा वो न्यूमरेटर कहलाता है और जो नीचे वाला नंबर है वो डिनोमिनेटर कहलाता है। Equivalent fractions क्या होते हैं? इक्विवेलेंट फ्रैक्शन, इसी से आपको अंदाज़ा हो रहा होगा कि इक्विवेलेंट मतलब क्या है, इक्वल है। जो फ्रैक्शंस इक्वल है वो क्या कहलाते हैं, Equivalent Fractions कहलाते हैं। अब अगर मान लीजिए आपको कोई एक क्वेश्चन दिया है, एक नंबर दिया हुआ है Fractional Number, और कहा गया है उसके four to five equivalent fractions निकालना है आपको, तो वो आप कैसे कर सकते हैं वो मैं आगे क्वेश्चंस share करने वाली हूँ। और जो बुक में क्वेश्चंस दिए रहते हैं, कौन-कौन से क्वेश्चंस आते हैं, कैसे आप बच्चों को समझाएं, ये भी share करूँगी। तो देखिए यहाँ पर एक सर्कल है, इसके फोर इक्वल पार्ट्स है। उन फोर इक्वल पार्ट्स में से एक पार्ट जो है वो शेडेड है, मतलब इसका फ्रैक्शन क्या हो गया, one by four. Four equal parts है, नीचे आ जाएगा और उसमें से वन शेडेड है, ऊपर आ जाएगा। यहाँ पर देखिए एट इक्वल पार्ट्स है और उसमें से टू पार्ट्स शेडेड है। अगर मैं इसे बीच से हाफ कर दूँ तो ये हो गया है फोर पार्ट, या यहाँ से कर लेते हैं तो ये one two three four, four part है, फोर में से एक शेडेड है और one two three four, four में से एक शेडेड है, मतलब ये भी सेम ही बात हुई। अब यहाँ पर देखिए है थ्री बाय ट्वेल्व, ये सभी इक्वल्स हैं। कैसे इक्वल्स है? यहाँ पर भी अगर मैं फोर इक्वल पार्ट्स लूँ, जैसे कि ये फोर इक्वल पार्ट्स मैंने लिए तो इसमें से एक पार्ट शेडेड हो गया। ये फोर इक्वल पार्ट्स अगर मैं ले रही हूँ तो एक पार्ट इसमें से शेडेड हो गया, और अगर ये बचे हुए फोर पार्ट है उसमें से एक पार्ट शेडेड हो गया, तो बात वही हुई, फोर में से एक पार्ट क्या है, शेडेड है। सेम इसी तरह से फोर बाय सिक्सटीन भी हो जाएगा। तो ये जो फ्रैक्शंस है ये क्या है, इक्वल है। अब इसमें हम देखेंगे क्वेश्चंस किस टाइप के आते हैं। फर्स्ट इसमें क्वेश्चन है write five equivalent fractions two three by five and four by nine. तो इन दोनों के ही Equivalent Fractions लिखने हैं आपको। अब देखिए यहाँ पर जो नंबर दिया गया है वो क्या है, थ्री अपॉन फाइव है। इसके Equivalent Fractions आपको फाइंड करना है। तो हम इसमें क्या करेंगे, मल्टीप्लाई करेंगे। किसी भी नंबर से आप कर सकते हैं।
लेकिन एक रूल इसमें जो होगा कि आप इस नंबर को जिस भी नंबर से मल्टीप्लाई करेंगे नीचे वाले नंबर को भी उसी से करना है, यानी न्यूमरेटर में अगर आप कोई चेंज करते हैं वही सेम चीज़ आपको डिनोमिनेटर में भी करनी है, पहली चीज़। दूसरी चीज़, किसी भी नंबर से आप मल्टीप्लाई कर सकते हैं। डिवाइड इसलिए नहीं करेंगे क्योंकि ये दोनों ही नंबर्स किसी एक नंबर से डिवाइड हो नहीं सकते हैं, इसलिए हम क्या करेंगे, मल्टीप्लिकेशन ही करेंगे। तो अगर हम इसे वन से मल्टीप्लाई करते हैं सेम नंबर आएगा, इसलिए हम वन से मल्टीप्लाई नहीं करेंगे। उसके बाद आप किसी से भी कर सकते हैं, बस ध्यान इतना रखना है न्यूमरेटर को जिससे मल्टीप्लाई करोगे डिनोमिनेटर को भी उसी से मल्टीप्लाई करोगे। सबसे आसान तरीका इसका ये होगा कि पहले हम टू से इसे मल्टीप्लाई कर देते हैं। थ्री टू ज़ार होता है सिक्स, फाइव टू ज़ार होता है टेन, ये इसका एक इक्विवेलेंट आ गया है। इसी तरीके से थ्री बाय फाइव को हम लेंगे, अब नेक्स्ट हम थ्री से मल्टीप्लाई कर देंगे तो थ्री थ्री ज़ार होता है नाइन और थ्री फाइव ज़ार होता है फिफ्टीन। फिर इसी तरीके से देखिए थ्री बाय फाइव हम फिर से लिखेंगे और थ्री के बाद अब कौन सा नंबर आता है फोर, तो हम इसे फोर से मल्टीप्लाई कर देंगे। थ्री फोर ज़ार ट्वेल्व, फाइव फोर ज़ार ट्वेंटी। फिर इसी तरीके से देखिए फिर से हम क्या करेंगे, अब इसे फाइव से मल्टीप्लाई कर देंगे तो थ्री फाइव ज़ार फिफ्टीन और फाइव फाइव ज़ार ट्वेंटी फाइव। फिर से हम इसे लिखेंगे क्योंकि हमें फाइव इक्विवेलेंट फ्रैक्शंस चाहिए है तो हमें पाँच बार इसे मल्टीप्लाई करना होगा। फाइव के बाद आता है सिक्स, तो हम इसे सिक्स से मल्टीप्लाई करेंगे, three six are eighteen, five six are thirty. ये फाइव इक्विवेलेंट्स हमारे आ गए हैं। कौन कौन से? थ्री बाय फाइव के इक्विवेलेंट है six by ten, nine by fifteen, twelve by twenty, fifteen by twenty five, eighteen by thirty. तो ये जो फाइव है ये फाइव इक्विवेलेंट फ्रैक्शंस हमारे आ चुके हैं। एक और क्वेश्चन है फोर बाय नाइन, इसका भी हमें इक्विवेलेंट निकालना है। तो यहाँ पर देखिए four by nine multiply by two हम करेंगे पहले, तो फोर टू ज़ार एट, नाइन टू ज़ार एटीन। फिर से फोर बाय नाइन और अब हम थ्री से मल्टीप्लाई करेंगे, न्यूमरेटर में थ्री से तो डिनोमिनेटर में भी थ्री से, तो यहाँ पर आएगा ट्वेल्व, यहाँ पर आ जाएगा ट्वेंटी सेवन। फिर हम मल्टीप्लाई करेंगे फोर से, तो यहाँ पर आएगा सिक्सटीन, यहाँ पर आएगा थर्टी सिक्स। फिर अब हम मल्टीप्लाई करेंगे फाइव से, तो यहाँ पर आएगा ट्वेंटी, यहाँ पर आएगा फोर्टी फाइव। फिर से हम मल्टीप्लाई करेंगे किससे, सिक्स से, तो जितने इक्विवेलेंट चाहिए उसका प्लस वन अगर आप करते हैं तो वहाँ तक आपको इसे मल्टीप्लाई करना है टू से स्टार्ट करते हुए। तो ये हो जाएगा ट्वेंटी फोर, ये हो जाएगा फिफ्टी फोर। तो ये जो नंबर्स हैं Eight by eighteen, twelve by twenty seven, sixteen by thirty six, twenty by forty five, twenty four by fifty four, ये क्या हो गए हैं? Equivalent fractions. नेक्स्ट इसी में क्वेश्चन आता है write an equivalent fraction to four by seven with denominator forty two. अब आपको कंडीशन दी गई है, equivalent fraction तो निकालना है, लेकिन क्या करना है, इसका डिनोमिनेटर आपका कितना आना चाहिए, फोर्टी टू आना चाहिए। ऊपर कितना आएगा ये नहीं बोला है, है ना। तो यहाँ पर देखिए जब इस टाइप का क्वेश्चन आता है तो सबसे पहले तो दिमाग में हमारे आएगा कि आखिर ये सेवन से फोर्टी टू बन रहा है, ठीक है, सेवन से फोर्टी टू बन रहा है तो इस नंबर में हमने किसका मल्टीप्लाई किया होगा, क्योंकि जिसका मल्टीप्लाई हमने इसमें किया होगा उसी का इसमें भी होगा, तो हमें ऊपर वाला नंबर मिल जाएगा। तो जब हम सेवन का टेबल पढ़ेंगे तो सिक्स टाइम्स में क्या आता है, फोर्टी टू आता है, सेवन सिक्स ज़ा फोर्टी टू। तो इसमें भी हम क्या करेंगे, सिक्स से मल्टीप्लाई कर देंगे तो सिक्स फोर ज़ा ट्वेंटी फोर। तो इसका करेक्ट इक्विवेलेंट क्या बन गया है, जिसमें कि डिनोमिनेटर हमें बोला गया है कि हमारा फोर्टी टू ही आना चाहिए, तो वो बन गया है twenty four upon forty two. फिर इसी में क्वेश्चन आता है write an equivalent fraction three by eleven to get numerator fifteen. अब हमें नंबर दिया है थ्री बाई इलेवन और अब हमारा न्यूमरेटर फिफ्टीन आना चाहिए, तो डिनोमिनेटर कितना होगा। सेम हम देखेंगे कि हमने इसे इसमें चेंज किया है तो हमारा हमें किससे मल्टीप्लाई करना पड़ा है, तो थ्री में हमने फाइव से मल्टीप्लाई किया होगा, थ्री फाइव ज़ार क्या होता है, फिफ्टीन होता है। तो नीचे के नंबर में भी हम फाइव से ही मल्टीप्लाई करेंगे तो कितना आ जाएगा, फिफ्टी फाइव। तो थ्री बाई इलेवन का equivalent fraction जिसमें कि न्यूमरेटर फिफ्टीन हो, कितना आ गया है, fifteen by fifty five. Next question है reduce twelve by twenty to its lowest term. हमें इसे इसके लोएस्ट टर्म में रिड्यूस करना है, लोएस्ट टर्म तक। तो यहाँ पर देखिए ट्वेल्व अपॉन ट्वेंटी है। दो तरीके हैं इसके, या तो आप इसका एच सी एफ निकालें, जो भी इसका एच सी एफ यानी कि हाईएस्ट कॉमन फैक्टर होगा उससे आप इसे डिवाइड कर दीजिए, और दोनों को ही दोनों को ही हम डिवाइड करेंगे क्योंकि हमें लोएस्ट चाहिए, सबसे छोटा चाहिए, तो हम डिवाइड करेंगे तो हमारा आंसर आ जाएगा। या फिर आप क्या कर सकते हैं, नंबर्स को काटते हैं, वो मेथड से भी आप कर सकते हैं। तो पहले हम क्या करेंगे, ट्वेल्व और ट्वेंटी का एच सी एफ लेंगे। आई होप बच्चों को एच सी एफ निकालना आता होगा। एच सी एफ भी इन दोनों नंबर्स का अलग-अलग भी हम निकाल सकते हैं। मैं साथ में निकाल रही हूँ। यहाँ पर जब आप साथ में निकालें तो आपको एक ऐसा नंबर सोचना है जिससे कि ये दोनों ही नंबर्स डिवाइड हो जाए, ठीक है। जब हम अलग-अलग करते हैं तो हम सिर्फ एक ही ऐसा नंबर ढूंढते हैं जो एक नंबर को डिवाइड कर सके, लेकिन हम साथ में कर रहे हैं तो एक हमें ऐसा नंबर ढूंढना है जो कि इन दोनों को ही साथ में डिवाइड कर सके। तो टू एक ऐसा नंबर होता है, ये सिक्स टाइम में जाएगा और ये आ जाएगा टेन। फिर से मैं टू से करती हूँ तो यहाँ पर आएगा थ्री, यहाँ पर आएगा फाइव। अब यहाँ थ्री है, यहाँ फाइव है, इससे छोटा ये हो नहीं पाएगा और ना ही कोई ऐसा नंबर है जो इन दोनों को ही डिवाइड कर सकता है। तो कितना आया हमारा टू मल्टीप्लाई बाय टू, यानी कि कितना आ गया है फोर। तो अब हम क्या करेंगे, इसे फोर से डिवाइड करेंगे और इसे भी फोर से डिवाइड करेंगे। तो फोर के टेबल में ट्वेल्व कितनी बार में आता है, थ्री टाइम्स में। फोर के टेबल में ट्वेंटी कितनी बार में आता है, फाइव टाइम्स में। तो आंसर हमारा क्या हो गया है, थ्री बाय फाइव। ठीक है, ये हमारा आंसर हो गया, ये लोएस्ट टर्म में हो गया है। अब एक टाइप का क्वेश्चन और आता है इसमें, are four by nine and eight by eighteen equivalent. क्या ये दोनों फ्रैक्शंस इक्विवेलेंट है, कैसे बता सकते हैं आप? तो इसके लिए देखिए यहाँ पर क्या है, फोर बाय नाइन है और है एट बाय एटीन। तो अब हम क्या करेंगे, इसमें दो तरीके हैं इसके भी। पहला तरीका, डिनोमिनेटर को हम सेम कर ले तो हमारा न्यूमिनेटर अगर सेम आता है तो ये इक्विवेलेंट है और अगर नहीं आता है तो इक्विवेलेंट नहीं है। और एक तरीका ये है सबसे सरल कि इनका हम क्रॉस मल्टीप्लिकेशन करें, यानी फोर को हम मल्टीप्लाई करें एटीन से और एट को हम मल्टीप्लाई करें नाइन से। जब हम इसे मल्टीप्लाई करेंगे तो देखिए फोर एट ज़ार होता है थर्टी टू, तो यहाँ पर आएगा टू, थ्री कैरी ओवर हो गया है, फोर वन ज़ार फोर और प्लस थ्री करेंगे तो आ जाएगा सेवन और एट नाइन ज़ार सेवेंटी टू ही होता है। तो क्या ये इक्वल आ गया है? ये इक्वल आ गया है। क्रॉस मल्टीप्लिकेशन में जैसे हमने इसको इससे मल्टीप्लाई किया और इसे इससे मल्टीप्लाई किया, अगर दोनों इक्वल आते हैं तो मतलब ये इक्विवेलेंट है। तो ये जो हमारे नंबर है ये इक्विवेलेंट है। इसी तरह टाइप से आपको क्वेश्चंस दिए जाएंगे। अगर मान लीजिए ये दोनों नंबर इक्वल नहीं आते हैं, मतलब वो दोनों ही फ्रैक्शंस क्या होंगे, इक्विवेलेंट नहीं होंगे। तो ये था इक्विवेलेंट टॉपिक Fractional Numbers से। इससे रिलेटेड फाइव क्वेश्चंस मैंने आप लोगों के साथ में share किए हैं। आई होप आप लोग के लिए ये वीडियो हेल्पफुल रहा होगा और डिफरेंट फाइव टाइप के क्वेश्चंस जो है इस एक्सरसाइज में रहते हैं। कैसा लगा है वीडियो कमेंट ज़रूर कीजिएगा। चैनल पर नए हैं सब्सक्राइब कीजिएगा। Thank You For Watching.